हाई एवरिवन, विल्कम बेक्टो मैं चेनल आजना मेरे घर में गेट टोगेधर था तो मैंने 20 लोगों के लिए दाल बाटी बनेई है और इसकी खास बत यह है कि इतनी सारी बाटी बनाने के लिए ना मेरे पास बाटी का कूकर नहीं था तो मैंने कड़ाई में ही 20 लोगों की बाटी बनाई और बाटी ना बीना कूकर के भी बहुती अच्छी बनी और कड़ाई में बाटी बनाने में इतना टाइम भी नहीं लगा और डाल तो इतनी अच्छी बनी कि सब को बहुती पसंद है और सब ने बहुती तारिक की और साथी में मैंने लेसुन की चटनी भी बनाई हैं वो भी बहुती टेस्टी बनी हैं तो 20 लोगों के लिए डाल बाटी की रेसिपी देखने के लिए वीडियो को एंट तक जरूर देखना और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू कर देना तो चालिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पेले न मैंने यहाँ पे पांच डाल लिए इसमें मैंने एक कप मसूर की डाल एक कप चना डाल एक कप उड़त डाल और एक कप मूंग की डाल और फिर मैंने यहाँ पे एक कप तुवर की डाल लिए सारी दाल मैंने एक एक कप यानि की equally ली है अबना हमें इसमें पानी एड करके दाल को अच्छे से 2-3 बार या फिर जब तक साफ पानी ना निकले तब तक वोश कर लेना है और दाल में से पानी निकाल लेना है इसके बाद मैंने यहाँ पे कुकर में पानी गरम करने के लिए रख दिया था अब गरम पानी में हमें दाल एड़ कर देनी है और फिर इसमें एक टेबल स्पून नमक एड़ करके कुकर बंद कर देना है और दाल में पाथ सीटी लगने देनी है तो दाल अमारी बोईल हो रहे है तब तक हम यहाँ पे बाटी बनाने के लिए आटा गुश लेते हैं मैंने यहाँ पे 8 किलो और 750 ग्राम गेहु का दरदरा आटा लिया है अब इसमें 250 ग्राम सूजे एड कर देंगे सूजे एड करने से न बाटी खस्ता बनेगी इसके बाद 2 टेबल स्कून नमक एड कर देंगे फिर इसमें 1 एन हाफ टेबल स्कून सोफ एड कर देंगे इसके बाद इसमें 1 एन हाफ टेबल स्कून अजवाइन एड कर देंगे और फिर बाटी को हल्का सा यलो कलर देने के लिए इसमें हाफ टेबल स्कून हल्दी एड़ कर देंगे फिर इसमें मैं एक टेबल स्कून बेकिंग पावडर एड़ कर रहे हूं बेकिंग पावडर एड़ करने से ना बाटी अंदर से अच्छे से बेक हो जाएगी और इसमें मोयन के लिए एक कप घी एड़ कर देंगे और मैंने आटे में थोड़ी से इंग भी एड़ की हैं आप मोयन के लिए घी की जगह पे तेल का भी यूज कर सकते हैं अब सारी चीजों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से रब करते हुए सारे मोयन को आटे में अच्छे से मिला लेंगे और इस तरह से चेक करने से अगर मुठी बन रही है इसका मतलब इसमें मोयन पर्फेक्ट पड़ा है अगर मुठी नहीं बन रही है तो आप थोड़ा और की एड़ कर सकते हैं अब हमारे कुकर में भी 5 सिटी लग चुके है, तो गेस की फ्लेम को बंद कर देंगे और आटे में थोड़ा-थोड़ा पानी एड़ करते हुए सक्थ आटा गूथ लेना है। औरना हमें बाटी का आटा नरम नहीं गूथ ना है। आटा हमें थोड़ा सक्थ रखना है, तभी हमारी बाटी फस्ता बनेगी। और इस तरह से जरूरत के इसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी एड़ करते जाना है और बाटी का सक्थ आटा गूथ लेना है। तो मैंने यहाँ पे बाटी का आटाग गूत लिया है अब इसे ढखकर थोड़ी गेर के लिए साइड में रख देंगे अब हमें यहाँ पे बाटी पकाने के लिए कड़ाय को गिस के उपर रख देना है और इसमें नीचे नमक एड़ कर देना है मैं यहाँ पे यूज किया और नमक ले रही हूँ और मैं इस नमक को बाटी पीजा केक वगएरे बनाने में यूज करती हूँ और कड़ाय में नमक एड़ करने के बाद उपर इस तरह कस्टेल या फिर जाले रख देंगे और इसे कवर करके 7-8 मिनिट के लिए प्रिहिट करने के लिए रख देंगे और इस तरह से स्पून या फिर चप्पू रख देना है चुकि कभी-कभी क्या होता है इसमें एर फर जाने की वज़े से ढखकन खुलता नहीं है और टाइट हो जाता है इसलिए स्पून रखने की वज़े से ढखकन थोड़ा सा खुला रही जा अब जब तक हमारी कड़ाई प्रिहिट हो रही है तब तक हम यहाँ पे बाटी बना लेते है और बाटी बनाने के लिए आटे में से थोड़ा डोल लेना है और ज्यादा बड़ी भी नहीं और ज्या इतने आटे में से इस तरह की दो प्लेट भरके 42 बाटी बनी है और यहाँ पे हमारी कड़े भी प्रिहिट हो गई है तो इसमें बाटी को बेख करने के लिए रख देना है और बाटी को मीडियम टू हाई फ्लेम पे बेख करना है अब हमारी डाल को चेक कर लेते हैं तड़का लगाने के लिए बड़े बर्तन में 4 टेबल स्पून तेल एड़ कर देना है और तेल गरम हो जाए फिर इसमें 1.5 टेबल स्पून राय एड़ कर देनी है राय एड़ करने के बाद 1.5 टेबल स्पून जोई राय एड़ कर देना है और इसके बाद 2 सुखी लाल मे एड़ कर देनी है, फिर एक टेबल स्पून हेंग एड़ कर देनी है, और फिर मैंने यहाँ पे दस बार तिखी हरिमिच और दस बार ले सुनकी कलियों को साथ में क्रश कर लिया है, वो इसमें एड़ कर देंगे, और साथी में तीन टेबल स्पून ग्रेट किया हो अधरफ की पेस्ट एड़ कर देंगे, और सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसके बाद मैंने यहाँ पे चार प्यास को चोपर में चोप कर लिया है, वो इसमें एड़ कर देंगे, फिर मैंने यहाँ पे चार टमाटर को भी चोपर में चोप कर लिया है, टमाटर भी हम इ करते रहेंगे जिससे बाटी चारों और से इक्वली बेख हो सके इस तरह से बाटी को कलट कर फिर से ढखकर पकने देना है औरना यहां पे हमारे प्यास और टमाटर भी सोफ्ट हो गए है अब इसमें मसाले कर लेते हैं पहले इसमें एक टेबल स्पून हल्दी एड कर देंगे इसके बाद दो टेबल स्पून लाल मीच का पावडर एड कर देंगे और दो टेबल स्पून धनिया जीरा पावडर एड कर देंगे फिर इसके बाद हाफ टेबल स्पून गरम मसाले एड कर देंगे और दो टेबल स्पून नमक एड कर देंगे नमक हमने दाल को बोईल करते वक्त भी यूज किया था इसलिए इसके हिसाब से नमक एड़ कर रहे हैं अबना सारे मसालों को थोड़ी देर भून लेना है जिससे सारे मसालों का फ्लेवर दाल में बहुत ही अच्छाएगा मसालों को एक दो मिनिट भूनने के बाद इसमें बोईल की हुवी दाल एड़ कर देंगे और दाल को ग्रेवी के साथ मेक्स कर लेंगे जब दाल और ग्रेवी अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें दाल की कंसिस्टन्सी सेट करने के लिए पानी एड़ कर देंगी आपको इसमें दाल कितनी गाड़ी रखने है इसी सबसे पानी एड़ करना है लेकिन बाटी की दाल को बहुत ज़्यदा पचली भी नहीं और बहुत ज़्यदा गाड़ी भी नहीं इस तरह की रखने है दाल में पानी एड़ करने के बाद दाल को पकने देना है और यहां पर हमारी बाटी को चेक कर लेते हुआ देखे बाटी अच्छे से बेख हो चुकी है अब सारी बाटी को निकल लेंगे और कड़े में दूसरी बाटी को बेक होने के लिए रख देंगे और यह हमारी बेक की उई बाटी गरम गरम हो तभी इसको घी में डीप कर लेना है और ना इस तरह से सारी बाटी को घी में डीप कर लेंगे और ना बाटी की एक बेच को बेक होने में लगबग 20 से 25 मिनिट का टाइम लगता है अब हम लेसुन की चटने बना लेते हैं चटने बनाने के लिए मैंने एक टमाटर और एक प्यास को रफनी चौप करके मिक्सर जार में एड़ कर दिया है फिर इसमें 15 से 20 लेसुन की कलिया एड़ कर देंगे और फिर 3 टेबल स्कून लाल मिर्स का पावडर एड़ कर देंगे फिर इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी एड़ करके इसकी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे मैं यहाँ पे ट्रेडिशनल राजस्थानी लेसुन की चटनी नहीं बना रही हूँ मैं इसे अपने तरीके से बना रही हूँ और यह भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है अब यहाँ पे हमारी दाल भी अच्छे से कूक हो चूकी है अब इसे साइड में रख देंगे और लेसुन की चटनी को पका लेंगे चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 3 टेबल स्पून तेल लिया है इसमें हमने लेसुन और लाल मिट की पेस्ट बना के रखी थी वो एड़ कर देनी है और इसे तेल सेपरेट हो जाई तब तब पका लेना है अब चटनी हमारी पक रहे हैं तब तक बाटी को चेक कर लेते हैं और यह देखें बाटी भी हमारी अच्छे से बेख हो चुकी है अब सारी बाटी को घी में डिप कर लेंगे और यहाँ पे हमारी लेसुन की चटनी भी बनके रेडी हो चुकी है तो ये हमारी 20 लोगों के लिए डिलिश्यस, डालबाटी और लेसुन की चट्मी बनके रेडिंग हो चुकी है आपको आज की रेसिपी कैसी लगी? कॉमेंट करके जरू बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेट और साथी में नई नई रेसिपी के लिए सेनल को सब्सेब जरू कर देना अब मेरते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई और परफेक्ट रेसिपी के साथ सब तक के लिए बाई, थेंक यू, इंजोई